खाली ट्रैक्टर पीछे की तरफ निकालें। आप सभी व्यापारियों को ये निर्देश पहले भी दे चुके हैं कि कल से ये मेहनत कर रहे हैं कि खाली ट्रैक्टर पीछे निकाले भाई।
तो मेड़ता मंडी में जी प्रकार माल की आवक लगातार हो रही है। मेड़ता मंडी की व्यवस्थाएं, मेड़ता मंडी में जो पारदर्शिता है इन्हें देख बड़ी संख्या में किसान बार बार आ रहा है। मेरी व्यवस्था संभालना तो आप देख रहे था, अनाउंस कर रहा था कृषि मंडी सेक्रेटरी राजेंद्र जी रियाड़ जो खुद मोर्चा संभालते हैं और हमेशा कृषि मंडी में व्यवस्था बनाने के लिए सब अग्रणी रहते हैं और उसके साथ ही व्यापार मंडल की तरफ से भी पूरी जो व्यवस्थाएं सुदृढ़ हो इसके लिए प्रयास किए जाते हैं। सबसे बड़ी बात करें तो किसानों का धन्यवाद ज्ञापित करना यह बनता है कि मेड़ता मंडी में आने वाले किसान जो हमेशा धैर्य और अनुशासन में रहते हैं और मंडी व्यवस्था बनाने में अपना पूर्ण सहयोग देते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसान एकदम हड़बड़ाहट करके मंडी में किस प्रकार से माल लेकर भीड़ कर देते हैं, उसकी वजह से किसानों को भी नुकसान होता है और मंडी व्यवस्थाएं जो है बाधित होती है। इसी वजह से बार बार मंडी में छुट्टी करने की नौबत आ जाती है। मेड़ता मंडी की बात करें तो इसका परिसर है जिस प्रकार की माल की आवक हो रही है उसके आगे बिल्कुल छोटा पड़ रहा है और करीब तीस तीस से चालीस हज़ार बोरी आने की जो क्षमता है उसकी वो हाईएस्ट क्षमता है। उसके बावजूद एक एक लाख बोरी से ज़्यादा माल आने से जो मंडी में जो परिसर है उसमें जगह नहीं रहती है। जो माल की डेयरी होती है उसके बाद प्लेटफॉर्म पे जगह नहीं बन पाती है और वहीं जैसे किसान कोई माल लेके आता है और उसकी जो डेयरी नहीं बिकती है वो रख देता है, तो उसकी वजह से भी जो उसकी बोरियां भर के रख दी जाती है तो वो एक दिन दो दिन रहती है, उसकी वजह से प्लेटफॉर्म है हमेशा भरे नज़र आते हैं। इसी को देखते हुए आज मंडी में छुट्टी रखी गई है चौदह अप्रैल को, ताकि प्लेटफॉर्म खाली कर दिए जाए और किसानों का माल रोज आए और मंडी एक दिन भी बंद नहीं रहे। तो किसान भाइयों से अनुरोध है कि आप बिल्कुल ही घबराएं नहीं, बिल्कुल धैर्य रखें। जीरे के भाव आसानी से टूटने वाले नहीं हैं। औसत भाव है वो बत्तीस हज़ार से लेकर तैंतालीस चवालीस हज़ार तक अच्छा जीरा है वो बिक रहा है। रही बात तो कुछ लोग हैं, चंद लोग जो एक मिथ्य बता रहे हैं कि मेड़ता मंडी में जो इकसठ हज़ार की जीरे की थी जिसे वायरल कर दिया, तो आप लोगों से अनुरोध करना चाहूँगा कि जो भी इस प्रकार से सोचते हैं, हालांकि एक दो परसेंट लोग ही हैं, तो वो लोग इस वीडियो को एक बार पूरा देख लें। उस वीडियो में क्या है, क्या बताने का प्रयास किया है, मैंने भ्रमित करने का प्रयास किया है कि लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया है। मैं इस वीडियो के जो है लिंक डाल दूंगा उस वीडियो का, ताकि एक बार एक बार पुनः आप देखें, उसके बाद है किसी प्रकार का आरोप प्रत्यारोप लगाएं, ताकि आप भी आ, समझ पाएंगे और बाकी लोग जो एक चीज़ को सुनकर आगे से आगे बोल रहे हैं तो ये गलत चीज़ें हैं। मैंने उस वीडियो में ये बिल्कुल क्लियर बताया है कि किसान भ्रमित नहीं हो और ये कभी भी नहीं माने कि ऊपर का जीरा इकसठ हज़ार बिका, सिर्फ एक डेयरी है वो चार पाँच बोरी की वो बिकी है इकसठ हज़ार में। तो किसान भ्रमित नहीं हो और इसकी वजह से मंडी में एक साथ भीड़ नहीं करेगी, जीरे के भाव अच्छे ही रहने वाले हैं। तो एक बार आप पूरी जानकारी देखें, समझें, मंथन करें, उसके बाद किसी चीज़ के निर्णय पर पहुँचें, ताकि किसी प्रकार गलत आरोप लगाकर आप किसी को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं वो उचित नहीं है। हम सारी चीज़ दिखाते हैं। रही बात औसत भाव की, तो आप जब से शुरू किया मैंने तब से आज तक आप शाम के बुलेटिन में देख लो, मंडी प्रशासन की तरफ से जारी बुलेटिन है उसमें न्यूनतम से लेके अधिकतम और औसत भाव भी आपके साथ शेयर करते हैं। एक बार आपको परेशानी होगी लेकिन पूरे वीडियो देख लो, उसके बाद निर्णय कीजिए। मंडियों में बार बार छुट्टी नहीं करनी पड़े, इसके लिए किसान साथियों के साथ ही व्यापारियों से भी हमारा अनुरोध है कि आपके जो भी कोटे में, जो शेड में जो भी माल आपका स्टॉक पड़ा है उसको खाली एक बार जहाँ भी आपका वेयरहाउस या गोदाम वहाँ रख दे, ताकि जगह हो जाए तो किसानों को बार बार समस्या नहीं उठानी पड़े और आपके भी मंडी में रोज़ छुट्टी नहीं करनी पड़े एक दिन छोड़कर। तो किसानों का नियमित माल आता रहेगा तो किसान और व्यापारी सभी सुरक्षित रहेंगे और हमेशा उनके मन में ये धारणा रहेगी आज नहीं तो कल ले लेंगे, लेकिन एक दिन छोड़ के छुट्टी करना भी उचित नहीं है किसानों के लिए और व्यापारियों के लिए, क्योंकि सबके लिए बिजनेस बहुत ज़रूरी है। रही बात बात कर लेते हैं कि मेड़ता मंडी में जीरा पचास हज़ार के आसपास बिका है, तो ये मेड़ता ही नहीं, नागौर में भी बिका है, आसो में भी बिका है, बाहर की मंडियों में बिका है। एक बार आप पूरी एनालिसिस कर लीजिए। और ज़्यादा जीरा बिकने से मंडी का जो नाम है ऊपर होने से क्या फ़ायदा होगा, किसान इसको एक ही तरफ नहीं सोचे। इसकी वजह यह है कि आपकी मंडी का नाम और ज़्यादा उजागर होगा तो बाहर से व्यापारी आएंगे, तो बाहर से व्यापारी आने से जो व्यापारियों के बीच जो कंपटीशन है वो बढ़ेगा। उस बढ़ने का फ़ायदा किसान साथियों को मिलेगा और किसान को जो फसल का है उचित मूल्य मिल पाएगा। आप ये भी अगर किसी के मन में धारणा है कि लोकल व्यापारियों की मोनोपोली है तो वो भी कहीं ना कहीं बाहर से व्यापारी आने से ख़त्म होगी और जो व्यापारी है बाहर के वो उच्च क्वालिटी का जीरा यहाँ से खरीदेंगे। उसका फ़ायदा मंडी और व्यापारियों को और किसानों को सबको।